जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी आद्य शक्ति भवानी, आह्लादिनी शक्ति कष्ट निवारिणी दुख निवारिणी महिषासुर मर्दिनी चंडमुंड नाशिनी सिंहवाहिनी क्लेश नाशिनी पाप नाशिनी दुरितापहारिणी शत्रु संग विदारिणी। आप सबको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे। माँ भगवती यश दे, कीर्ति दे, इज्जत दे, मान सम्मान दे और सबसे बड़ी चीज है निरोगी काया दे। ऐसी कामना हम माँ भगवती से, जगत जननी से, आद्य शक्ति भवानी से और परमपिता परमात्मा से आपके लिए करते हैं और आपके लिए यह भी प्रार्थना करते हैं कि आपको ऐसा साहस और ऐसी बुद्धि दे कि आप हिंदू सनातन धर्म के पद चिन्हों पर चलते रहें। चाहे कष्ट आए तो भी आप चलें, ऐसी बुद्धि और ऐसा साहस आपको प्रदान करें। ऐसी कामना मां जगत जननी के चरणों में हम प्रार्थना करते हैं, अरदास लगाते हैं। जय माता दी, जय मां कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट से आप तंत्र से संबंधित रहस्यमय ज्ञान सुन रहे हैं जो अदृश्य शक्तियों से संबंधित होता है। हम देखते हैं कई मनुष्यों के शरीर में पवन आती है, कुछ लोग कहते हैं सवारी आती है, कुछ लोग जो पढ़े लिखे ज्यादा होते कहते हैं कोई ना कोई ऊर्जा शरीर के अंदर प्रवेश कर रही है। परंतु ये जितनी भी चीजें शरीर में आती है यह सब अदृश्य रूप से इस पृथ्वी लोक पर रहने वाले प्रेत होते हैं। ये गांठ बांध लीजिए, जितने भी दरबार चल रहे हैं, चाहे वो काली माँ के दरबार बोलते हैं, कोई दुर्गा माँ का दरबार बोलता है, कोई भैरव जी का दरबार बोलता है, कोई वीर का दरबार बोलता है, सब अपने अपने जिस जिस की पवन वो आकर के जिसका नाम ले दें वो हवा उसी देवी या देवता की कृपा प्राप्त कोई प्रेत होता है, <clears throat> यानी ऊर्जा होती है। अब ये ऊर्जा नेगेटिव ऊर्जा भी होती है, पॉजिटिव ऊर्जा भी होती है, जिसको बोलते हैं हम सवारी आना। अब सवारी कई बार तो टेन परसेंट ही आती है, कई बार फिफ्टी परसेंट आती है, कई बार हंड्रेड परसेंट आती है। परंतु जब सवारी पूर्ण ताकत के साथ में पूर्ण रूप से आ जाती है तो उस मनुष्य को कुछ भी ज्ञान नहीं होता है कि वह किससे क्या बातचीत कर रहा है। यदि किसी मनुष्य को यह ज्ञात रहता है कि हां मैंने क्या बातचीत की, तो इसका मतलब यह है कि उसको वो सवारी पूर्ण रूप से नहीं आई है। इसका यह इंडिकेशन है। एक बार और समझ लीजिए, समझ में नहीं आया हो तो, कि यदि किसी मनुष्य के शरीर के अंदर पवन आती हो या सवारी आती हो या ऊर्जा प्रवेश करती है, परंतु यदि ऊर्जा प्रवेश करने के बाद में वह किसी दूसरे मनुष्य से बात करती है, कोई इंस्ट्रक्शन देती है, कोई अपना नाम पता बताती है, और जिसके शरीर के अंदर घुसी है पवन, उसको कुछ भी ज्ञात नहीं होना चाहिए। तो मान करके चलें, वह पवन फुल पावर के साथ में आपके शरीर के अंदर प्रवेश किया है। और यदि आपको यह याद रहता हो कि आपने किसी दूसरे से क्या बात करी, तो इसका मतलब यह है कि वो आपकी अभी बहुत कम मात्रा में आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर रही है। अब वो धीरे धीरे आपके शरीर को अपना कब्जा करके पूर्ण रूप से आपके शरीर के अंदर रहेगी। यदि आप देखते हैं, चाहते हैं कि यदि वो अच्छी शक्ति है तब तो उसको आगे बढ़ाइए, अन्यथा उसको वहीं पर ही बंद कर दीजिए। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसे पहचान पाओगे कि वह अच्छी शक्ति है या बुरी शक्ति है। क्या वो प्रेत है, चुड़ैल है, डाकन है, जिंद है, जिन्नाद है, अब्बीज है, खब्बीज है, डाकिनी है, शाकिनी है, कि काली माँ का आशीर्वाद प्राप्त कोई विशेष शक्ति है, कि क्या वो जल करके मरी हुई शक्ति है, क्या वो अकाल मौत से मरी हुई शक्ति है, क्या वो कितने साल पुरानी शक्ति है, यह आपको ज्ञात करना पड़ेगा। यदि आप ये ज्ञात नहीं कर सकते तो क्या कोई मालूम नहीं, कोई जरूरी नहीं कि वह अच्छी शक्ति ही हो। कई जगह देखा गया है कि यह आसुरी प्रवृत्ति वाली शक्ति भी किसी न किसी देवी देवता के रूप में अपने आप को पुजवाने लगती है और फिर आपके घर का पूरा पुण्य, हवन, जप, तप जो है सब वो लेकर के चली जाती है। लेकर के चली जाती और पावरफुल बनती जाती, फिर उसको निकालना बड़ा मुश्किल पड़ता है। निकलती है, ऐसी बात नहीं नहीं निकलती हो, परंतु थोड़ा समय लगता है। <clears throat> तो जो भी ऊर्जा शरीर के अंदर प्रवेश करती है सवारी के रूप में, पवन के रूप में, <clears throat> पहले यह पता किया जाए कि वह अच्छी शक्ति है कि बुरी शक्ति है और कितनी पावर से आपके शरीर के अंदर प्रवेश कर रही है, तब तो वो वचन सही बोलेगी और पूर्ण तरीके से खुलकर आएगी या नहीं आएगी, ये भी आपको चेक करना है। तो इसके लिए आपको किसी गुरु को बनाना पड़ता है, गुरु के पास जाना पड़ता है। जो जानकार होता वह यह देखता है कि आपके शरीर में वह शक्ति अधूरी आ रही है या पूरी आ रही है, और अच्छी शक्ति आ रही है या बुरी शक्ति आ रही है, वह यह बता सकता है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। इसी से संबंधित और भी कई वीडियो हम एक एक करके आपके सामने पहले भी प्रस्तुत कर चुके हैं और अभी फिर से रहस्यमय ज्ञान के साथ में प्रस्तुत कर रहे हैं। जय माता दी।